नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलंग शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि इसोमेफोल DSR कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, इसोमेफोल DSR कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और इसोमेफोल DSR कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, इसोमेफोल DSR कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करता है, इसोमेफोल DSR कैपसूल का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, थटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर इसोमेफोल DSR कैपसूल का उप्योग किया जाता है, Isomifold DSR Capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़़ से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़़ से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Isomifold DSR Capsule को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़़ से ये side effects ना हो इसलिए आपका Dr. Isomifold DSR Capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा Isomifold DSR Capsule का उप्योग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी किया जाता है Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है Isomifold DSR एक brand name है Isomifold DSR Capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है Isomifold DSR Capsule के अंदर salt composition Isomifold Prajol और Domperidone होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि Isomifold DSR Capsule की वज़से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Isomifold DSR Capsule की वज़से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में Isomifold DSR Capsule की वज़से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मासपेसियों या जोरों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं इसके अलावा Isomifold DSR Capsule की वज़से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं लंबे समय तक Isomifold DSR Capsule का सेवन करने से यानि कई महिनों या कई सालों तक Isomifold DSR Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Isomifold DSR Capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Isomifold DSR Capsule को लेने से औस्कियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्कियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है Isomifold DSR Capsule की वज़़ से औस्कियोपोरोसिस तभी होता है तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैलशियम से भरपूर खादे पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की इसोमेफोल DSR कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर इसोमेफोल DSR कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं इसोमेफोल DSR कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए इसोमेफोल DSR कैपसूल की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको इसोमेफोल DSR कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं इसोमेफोल DSR कैपसूल को ले सकती है या नहीं वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए इसोमेफोल DSR कैपसूल का सेवन करना recommended नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को इसो में फोल्ड इसार कैपसूल को लेने की सला दे सकता है इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को इसो में फुल डिये सार कैपसूल को नहीं लेना चाहिए